हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं मिक्स अनाज से फुल डाइट चावल का हरियाली पराठा। इसको बनाने के लिए लेंगे हम एक कटोरी बाजरे का आटा, एक कटोरी चावल का आटा और एक कटोरी गेहूँ का आटा। और मैंने लिया है ढेर सारा धनिया। आजकल हरा धनिया खूब आ रहा है। तो दोस्तों मैंने इस धनिया को काफ़ी सारा ले लिया है और इसको हल्का छोटा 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 काट के ये मैंने अच्छे से धो लिए हैं। और ये लिए मैंने छः से सात हरी मिर्चा, ये स्पाइसी अच्छे लगते हैं। अगर आप कम मिर्चा खाते हैं तो इसको बढ़ा और घटा भी सकते हैं। अगर मिर्ची स्पाइसी है तो थोड़ा कम कर लें। ये मैंने बिल्कुल कट करके रख लिया। आप धनिए की जगह पालक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पालक, मेथी कुछ भी इसमें डाल सकते हैं आप। और ये खाने में टेस्टी तो लगेंगी, साथ में आपको पूरा पोषण भी देंगे। इसको हम मिला लेंगे। और अब हम इसमें मेरे पास थोड़े से जो है ये चावल रखे हुए हैं पके हुए, इसको मैंने जो है एक चॉपर में डालकर इसको मैं पीस लेती हूँ। न आप इसको अगर चॉपर नहीं है तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। ये देखिए, ये मैंने सारे चावल जो है एक बाउल में ले लिए, इन्हें हल्के हाथ से मिला लेंगे। ये देखिए, और अब इसमें डालेंगे हम जो हमने हरी धनिया काटी थी उसका आधा पेटल हम इसमें मिला देंगे। और ये देखो, इसे अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो इसमें ज़्यादा मिला लें। ये डाली है मैंने इसमें दो चम्मच बेसन की, ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर होता है, जो नमी होती है, वो निकल जाए। और जब हम इसे आटे की लोई में भरें तो लोई जो है फूटे नहीं। इसमें मैंने डाला आधा चम्मच नमक, आधी चम्मच जीरा, और ये मेरी घर की कुटी हुई लाल मिर्च है, थोड़ी स्पाइसी है इसलिए मैंने इसमें थोड़ी ही डाली है। और आपने इसमें हरी मिर्चा भी डाली है तो उसके हिसाब से आप मसाला मिलाएं। और ये लिया है मैंने आटा, नॉर्मली लगाएंगे जो रोटी के लिए लगाते हैं, इसके मैंने चार भागों में बांट लिया है। ये देखिए, और इसको हम हल्का सा ड्राई लग कर लेंगे और थोड़ा सा बेल लेंगे इसे। इसे आप हाथ से भी लोई को वो कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सा, और जो हमने बैटल तैयार किया है, ये देखिए मैं हाथ से इसे ऐसे करके भी लोई बना सकते हैं जैसे हम पहले बनाते थे, लेकिन ऐसे बनाएंगे तो इसमें आप जो है बैटल अच्छा डाल सकेंगे। ये देखिए, आप इसको कितना भी भरें ये फटेगा नहीं पराठा, और खाने में तो टेस्टी लगेगा ही। दोस्तों ये समोसे और कचौड़ियों से भी टेस्टी लगने वाली चीज़ है। आप इसे घर में जब मर्ज़ी बनाएं। और ये देखिए, इसे बिल्कुल चारों तरफ से उंगलियों की सहायता से दबा लेंगे। और ये हम थोड़ा सा ड्राई पाउडर डालेंगे इसमें, बेस, बेसन का लगा लो या फिर आप गेहूं के आटे का लगा लो, किसी भी चीज़ से। ये देखिए, अब इसे हम थोड़ा सा, मैंने नॉर्मल लोई से बड़ी लोई ली है, क्योंकि हम इसे थोड़ा सा रोटी के साइज़ से बड़ा बनाने वाले हैं। इसे हम बड़ा क्यों बनाने वाले हैं, इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा देखें आखिरी तक। ये देखिए, एक तो आजकल हरी सब्जियां बहुत आ रही हैं दोस्तों, तो आप मैं एक और आपको बेल के दिखा रही हूँ और ये बिल्कुल भी नहीं फटता दोस्तों, इसीलिए बड़े आराम से आप इसमें जितना मर्जी जो है पेस्ट इसमें भर सकते हैं। ये लो, ये हमारा जो है बिल्कुल पराठा तैयार हो गया है। ये देखो, कहीं से भी ना तो ये फटा है और ना ही कहीं से भी जो है हमारा जो है चावल बाहर निकला है। और ये थोड़ा सा मैंने थिक बड़ा बनाया है। ये देखो, तवा मेरा गर्म हो गया है, इसको हम इस पर सेक लेंगे। एक बात और दोस्तों, अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियोस देख के आपके टेस्ट में थोड़ी सी भी बढ़ोतरी हुई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और कमेंट्स करने में तो कोई कंजूसी ना करें, क्योंकि आपके कमेंट्स मेरे को मिलते रहते हैं और उससे मुझे जो है और अच्छा कुछ करने की इच्छा भी होती है और पता चलता है कि आपको वीडियो पसंद आ रही है और आप मुझसे और क्या चाहते हैं। आप बताएं मुझे कि आपको अगली डिश कौन सी वाली चाहिए। आप मेरे को कमेंट्स बॉक्स में जाकर कमेंट्स ज़रूर करें। और मैंने तो इसका नाम जो है चावल के हरियाली पराठे रखा है, आप इसको क्या नाम देना चाहेंगे मुझे ज़रूर लिखें। ये देखो, मैंने दोनों तरफ से सेक दिया और इसमें कुकिंग ऑयल लगा दिया है। ये खाने में भी टेस्टी है और देखने में तो टेस्टी लगेगा ही, और बच्चे इसे मांग मांग कर खाएंगे। जब बहुत ही बेहतरीन खुशबू आ रही है दोस्तों। मेरे तो पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। आप भी इसकी झटपट तैयारी कर लें और इसे बनाएं। ये देखो, इसे खूब कुरकुरा करके खाएं। कभी-कभी इसे आप सरसों के तेल में भी ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने बड़ा पराठा इसलिए बनाया है ताकि हम इसे कट करके इसको खा कर इसको एंजॉय कर सकें और ये बहुत ही बढ़िया लगता है। ये देखिए, मैंने इसको चार भागों में बिल्कुल कट कर लिया है और ये मेरा दूसरा भी तैयार हो गया है पराठा। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें और इसके लिए कुछ भी एक्स्ट्रा आपको करने की ज़रूरत नहीं है। कभी भी लगे आपको कि आज मुझे चटपटा बनाना है और चावल है या कुछ भी है, आप इसमें भरकर, ये देखिए मेरे ये सारे पीस जो है मैंने अब उसमें निकाल लिए हैं प्लेट्स में। बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं। ये देखिए, एक एक परत में बहुत अच्छे से पूरे किनारे तक इसमें दोस्तों जो है ये देखिए पूरा अंदर तक भरा हुआ है।
इसे अचार या चटनी के साथ सर्व करें।
ये टिफ़िन या ऑफिस के टिफ़िन के लिए भी बहुत ही बेहतरीन डिश है। अब इसे आप कब ट्राई कर रहे हैं ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।